हेलो फ्रेंड्स, इस video में आप सीखेंगे किसी भी मोबाइल में play store id कैसे बनाते हैं। मेरे पास ये एक नया मोबाइल है और मैं इसमें play store id बनाने जा रहा हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले play store एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। Play store application open करने पर हमारे सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होता है। अब साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। अब नया अकाउंट बनाने के लिए नीचे दिए गए क्रिएट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद दिए गए first option for myself के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद जिस भी नाम से आप आईडी बनाना चाहते हैं उस नाम का first name and last name fill कर दीजिए। इसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। अब अपनी डेट ऑफ बर्थ और जेंडर सेलेक्ट करके नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। अब जिस भी नाम से आप आईडी बनाना चाहते हैं वह नाम यहाँ पर फिल कर दीजिए। आप अपने नाम में कोई भी नंबर भी ऐड कर सकते हैं। यदि इस तरह से पेज शो हो तो आपका नाम किसी से मैच कर रहा है। इस नाम में कोई भी नंबर या लेटर जोड़कर चेंज कर दीजिए। इसके बाद आपको एक पासवर्ड बनाना होगा। पासवर्ड बनाते समय ध्यान रहे कि आपके पासवर्ड में कम से कम एक कैपिटल लेटर्स और एक नंबर और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट कर दीजिए। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज शो होगा। इस पेज को स्क्रॉल अप कर दीजिए। पूरा पेज स्क्रॉल अप करने पर एस I am in पर क्लिक कर दीजिए। अब नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद I agree पर क्लिक कर दीजिए। आपकी play store id बन जाएगी। Thanks for watching, please SUBSCRIBE.